नमस्कार, Market Samvad में आपका स्वागत है। दीपावली का पर्व नजदीक आ रहा है, बाजार में चहलकदमी बढ़ रही है। इधर बुंदेलखंड में जिस प्रकार से corona कंट्रोल में आ रहा है वह बहुत सुखद पहलू है। आज कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या की बात करें तो jhansi में एक हजार छह सौ चौवन सैंपलों की जांच के बाद 20 यानी 20 कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं। हालांकि आज एक दुखद पहलू रहा है कि एक व्यक्ति की मौत हुई है, यानी मरने वालों का आंकड़ा एक सौ पैंसठ पर पहुंच गया है। छियालीस लोग आज ठीक हुए हैं, छह हजार छह सौ चौरासी लोग अब तक ठीक हो चुके हैं। ग्यारह लोगों को होम आइसोलेशन के लिए भेजा गया है, एक हजार दो सौ चार लोग होम आइसोलेशन में हैं। संक्रमित मरीजों का आंकड़ा बढ़कर आज आठ हजार दो सौ तिरासी पर पहुंच गया है। इसके अलावा रिकवरी रेट में बहुत तेजी से सुधार हो रहा है और आज यह 95.23 पर पहुंच गया है। इधर लॉकडाउन को लेकर गृह मंत्रालय ने आज गाइडलाइंस जारी की है। जिन कैंटोनमेंट इलाकों में लॉकडाउन लगा हुआ है उसे 30 नवंबर तक जारी रखने का फैसला किया गया है। यानी पूरे देश में अभी फिलहाल corona का खतरा बरकरार है। इधर डॉक्टरों ने भी आशंका जताई है कि जो पांच सर्वाधिक प्रभावित राज्य हैं, उत्तर केरल और उड़ीसा और महाराष्ट्र समेत, यहाँ पर corona दूसरे चरण में कहर ढा सकता है, इसलिए यहाँ पर बहुत सतर्कता बरतने की जरूरत है। फिलहाल हम आपसे बार-बार अपील कर रहे हैं कि त्योहार मनाएं, लेकिन सतर्कता और सजगता के साथ मनाएं, क्योंकि corona अभी गया नहीं है, लॉकडाउन जरूर गया है और हम जो सतर्कता बरत सकते हैं उससे जरूर बरतें। फिलहाल हमारी ओर से, Market Samvad की ओर से आप सभी को दीपावली की तैयारियों की हार्दिक शुभकामनाएं हैं। सावधान रहें, सुरक्षित रहें। Market Samvad की रिपोर्ट, झांसी।
jhansi, jhansi.